तो दोस्तों आगे एक और नई वीडियो लेकर आप सभी के लिए यहाँ पर ये जो वीडियो होने वाला है खासतौर पर forex trader के होने वाला जो कि forex trading करते हैं फिर करेंसी trading करते हैं, तो यहाँ पर ये वीडियो सिर्फ उसी के लिए है। देखो यार, forex trading के टाइम में कभी-कभी आप देखा होगा कि यहाँ पर इवनिंग टाइम में या फिर अराउंड अराउंड टू पी एम के टाइम में और या फिर मॉर्निंग टाइम में फाइव ट्वेंटी के टाइम में यहाँ पे एक मार्केट में जबरदस्त मूवमेंट होता है जिसे कि हम कभी-कभी कैप्चर नहीं कर पाते। तो ये आखिर क्यों होता है और कैसे होता है, ये मार्केट का मूवमेंट अचानक से चेंज कैसे हो जाता है? जैसे कि मार्केट ऑलरेडी अप जा चुका है, फिर डाउन और डाउन हो सकता है, या फिर मार्केट डाउन में तो और कभी-कभी और ज्यादा डाउन हो जाता है। तो ऐसे यहाँ पर मूवमेंट यानी कि कुछ भी हो जाता है मार्केट में अचानक से एक फिक्स टाइम जोन में, तो आखिर ये क्यों होता है, इसी के लिए बस मैं आपको बताने वाला वीडियो में, क्योंकि यहाँ पर एक forex trader होने के नाते इस इंफॉर्मेशन को जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ताकि आप जो लॉस या फिर हो रहा है एक फिक्स टाइम में या फिर या फिर मार्केट में मूवमेंट आता है फिर क्यों होता है और उस लॉस को हम कवर कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिए।
यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि जो फॉरेक्स मार्केट है ना वो 70% चांस है कि न्यूज़ बेस्ड मार्केट है और इसी के ट्रेंड के ऊपर ये जो है ज़्यादा खास तौर पे मूवमेंट देता है। फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे देखो अच-, अचानक से ना मार्केट यहाँ से काफ़ी ज़्यादा अप गया इस जोन के बाद में, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अगर मैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन खींचता हूँ तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे, और एक ये लाइन खींचता हूँ, ठीक है। तो अब देखो इसी जोन के बाद में मार्केट में एक ज़बरदस्त मूवमेंट आया और नीचे आप एक कुछ देख रहे हैं, यहाँ पे एक आपको जो एक सिंबल दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, यूएस का फ्लैग। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे सभी जगह ना एक इंफॉर्मेशन दिखा रहा है, पर्सनल इनकम, ठीक है, पर्सनल एक्सपेंडिंग, ठीक है, यहाँ पे कोर्स पीसीई, ठीक है। तो यहाँ पे ना आपको कुछ डेटास दिखा रहा है, तो इसी के बेस्ड में 70% चांस है कि मार्केट मूवमेंट करता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर मैंने आपको स्पेसिफिकली यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ। देखो जैसे कि यहाँ पे जापान का है, आपको दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन देगा, इंटरेस्टेड रेट, ठीक है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ठीक वैसे ही यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको एक इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ना आप जैसे कि ये वाला दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला दिखाई दे रहा होगा, I think 2 लिखा है, और यहाँ पर जो प्रीवियस डेटा आया था वो 2 है, ठीक है। और जो एक्सपेक्टेड रखे हैं वो 1.8 का आया है, और आया कितना है यहाँ पे 2.4 का आया है जो डेटा है वो, ठीक है। जीडीपी का जो ग्रो डेटा है वो जो भी होगा इसका न्यूज़ के बेस्ड में यहाँ पे 1.8 का एक्सपेक्टेड रखे थे, लेकिन एक्चुअल में आया है सेम टाइम में ये जो है 2.4 का आया है। तो यहाँ पे देखो जब जैसे ही ज़्यादा है तो मार्केट एक बुलिश मूवमेंट दिया और काफ़ी अच्छा यहाँ पर मार्केट में अपट्रेंड देखने को मिला है। तो ऐसे ही ये जो है फॉरेक्स मार्केट है वो मूवमेंट देता है, क्योंकि यहाँ पर ये न्यूज़ बेस्ड मार्केट ज़्यादा होता है, इसे मैनिपुलेट किया जा सकता है, ठीक है। ठीक वैसे ही आप सभी देखिए यहाँ पे एक न्यूज़ आया था, ठीक है, यहाँ पे एक न्यूज़ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप अपने को अपडेट देखने को मिल जाता है।
यहाँ पे भी देखिए प्रीवियस आया था 5.25 का देखा था, यहाँ पर एक्सपेक्टेड रखे थे, मतलब फॉरकास्ट है 5.5 को और आया भी 5.5 ही है। तो यहाँ पे देखिए मार्केट ना एक मूवमेंट दिया है डाउन ट्रेंड का, लेकिन ज़्यादा नहीं आया। देखो यहाँ पे न्यूज़ में कुछ कुछ न्यूज़ इंपॉर्टेंट होते हैं और कुछ न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, जैसे कि सीपीआई इंपॉर्टेंट होता है, जीडीपी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो ऐसे न्यूज़ खास तौर पर इंपॉर्टेंट होते हैं। हालांकि यहाँ पर प्राइस एक्शन इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि यहाँ पर मैंने दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे मार्केट एक ब्रेक दिया था, उसके बाद मार्केट में डाउन ट्रेंड था वॉल्यूम के साथ में, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पे न्यूज़ बेस्ड मार्केट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फॉरेक्स में अगर आप फॉरेक्स में trading करते हो तो यहाँ पे न्यूज़ को जरूर ध्यान में रखिए, और खासतौर पर ये न्यूज़ आप कहाँ से निकाल सकते हो, तो दो तीन जगह हैं जहाँ से आप जो है न्यूज़ निकाल सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप देखिए, ये आप TradingView का चार्ट है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ना न्यूज़ का calendar का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ये economic calendar शो करता है। अब यहाँ पे जाके आपको जितने भी यहाँ पर मूवमेंट वाला है, जैसे कि यहाँ पे हाई जो मार्केट का न्यूज़ है इंपॉर्टेंट हाई वाला, यहाँ पे से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने का, और यहाँ पे जितने भी कंट्री के आपको न्यूज़ चाहिए जो economic calendar के हिसाब से, उतना का यहाँ पर मैंने जैसे कि यहाँ पे हमें मैंने रखा हुआ है, ठीक है। तो ये न्यूज़ इन इन कंट्रीज़ के न्यूज़ मुझे यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब जैसे मैं इसको करता हूँ तो देखो यहाँ पर जो प्रीवियस डेटा है वो भी आपको साथ में देखने को मिलेगा कि यहाँ पे न्यूज़ आया था तो उसके बाद में मार्केट में हमें क्या न्यूज़ यानी कि अपने को देखने को मिला था। तो 10 अगस्त को शाम को 6 बजे के न्यूज़ है, देखो ये मतलब 18 मतलब शाम का 6 बजे का 24 आवर का दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे कोर इन्फ्लेमेशन का रेट एम ओ एम आया था। देखो यहाँ पे ना फिक्स, यहाँ पे आप देखिए जितने भी डेटा है वो ये डेटा और ये डेटा साथ में शो हो रहा है, ठीक है, साथ में ही शो हो रहा है, आप सभी देख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे जो डेटा के हिसाब से मार्केट में मूवमेंट आया है, देखो ये ये वाला जो है वो ये है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे थ्री पॉइंट का प्रीवियस डेटा है, एक्सपेक्टेड रखे मतलब फॉरकास्ट 3.3 का है और आया कितना 3.2 है, इतना ज़्यादा अंतर इतने को देखने को नहीं मिला। यहाँ पे भी वन पॉइंट का अंतर देखने को मिला है, ठीक वैसे यहाँ पे और यहाँ पे ये तो सभी सेम ही है, मतलब जितना रखा था एक्सपेक्टेड उतना ही आया है। अब देखो यहीं पे ही मार्केट ने एक मूवमेंट दिया, आप सभी देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर ये पॉजिटिव आता है तो मार्केट एक मूवमेंट लेता है, अगर वो पॉजिटिव नहीं होता तो मार्केट डाउन ट्रेंड में आ सकता है। कहने का मतलब यही था, क्योंकि यहाँ पर ये न्यूज़ बेस्ड मार्केट है जो हमारा फॉरेक्स मार्केट है। अब यहाँ पे डेटा काफी अच्छा आया है, पॉजिटिव आया है, तो मार्केट यहाँ पे बुलिश देखने को मिला है। और ये न्यूज़ भी यहाँ पर अमेरिका का ही था, यहाँ पर आप फ्लैग देख सकते हैं। तो ऐसे ही ये जो है मूवमेंट लेता है। अब आपको ना न्यूज़ कहाँ से मिल सकता है इसके अलावा भी, देखो ये तो यहाँ पे ये जो न्यूज़ है ये तो आ, अपना TradingView का है।
अगर जो बड़े बड़े ट्रेडर होते हैं वो भी यहाँ पे, जैसे कि कल का है, ये कल आने वाला है, ये जो है इवेंट होने वाला है, ठीक है, इसको अपन इवेंट ही बोलते हैं। जब ये कल आने वाला इवेंट का यहाँ पास है, देखो यहाँ पास प्रीवियस डेटा है और फॉरकास्ट है। अब यहाँ पे जितना एक्चुअल आएगा वो तुरंत ही, यानी कि विद इन वन सेकेंड में यहाँ पर जो डेटा आता है वो यहाँ पर शो हो जाता है। ये सुबह सुबह अराउंड अराउंड फाइव ट्वेंटी का टाइम आएगा, ये सेवन थर्टी के टाइम में आएगा और ये ग्यारह बजे, ये छः बजे। देखो ये ये की पॉइंट की लेवल होता है, की टाइम जोन होता है, इन्हीं टाइम में यहाँ पर मार्केट काफ़ी अच्छा मूवमेंट लेता है। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे फॉरेक्स मार्केट है एक फिक्स टाइम में, स्पेसिफिक टाइम में ज़्यादा अच्छा मूवमेंट करता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान देखो, बाकी टाइम भी मार्केट अच्छा मूवमेंट करता है, लेकिन इन टाइम जोन के पास में एक मार्केट में काफ़ी अच्छी वॉल्यूम देखने को मिलती है, इसलिए बताने का मतलब यही था मेरा। अब देखो, अब इसके अलावा आप न्यूज़ कहाँ देख सकते हो, तो यहाँ पे चला जाता हूँ, चलो गूगल में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने यहाँ पर खोल लिया है चार्ट को, यहाँ पे तीन यहाँ पे मैंने न्यूज़ calendar खोला हुआ, economic calendar, ये सभी सेम डेटा देता है, बस अलग अलग तरीका है बताने का इस सभी में। तो यहाँ पे इसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली जाकर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो ये न्यूज़ है, देखो जैसे कल के डेट में पंद्रह अगस्त को सेवन ए एम में एक न्यूज़ आने वाला है, ठीक है, ए यू डी का, ठीक है। तो यहाँ पे उस टाइम टाइम फ्रेम में देखना आप, एक मार्केट में एक मूवमेंट आएगा, जबरदस्त मूवमेंट आएगा। और डेटा को भी ध्यान में रखना, प्रीवियस डेटा और फॉरकास्ट जितना एक्सपेक्टेड रखे हैं और उससे एक्सपेक्टेड से अगर प्रीवियस डेटा से अगर मैच नहीं खाता है तो यहाँ पर मार्केट में एक डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। अगर मैं अच्छा पॉजिटिव आता है मार्केट में अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ों को आप ध्यान में रखिए, इसके लिए आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना जरूरी है। और यहाँ पे अब जो रेड कलर देख रहे हैं, ऑरेंज कलर देख रहे हैं और येलो कलर देख रहे हैं, मैंने रेड वाला हाई इंपैक्ट है, ये लो मीडियम इंपैक्ट है और ये जो है लो इंपैक्ट है। तो आप इन दोनों को ध्यान में रखिए, हाई और मीडियम को, और बाकी को आप जो है यहाँ पे चाहे तो फिल्टर में जाकर उसे जो है हाइड कर सकते हैं, ये आपके अकॉर्डिंग है। लेकिन हाँ, ये न्यूज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मैं तीनों का ही यहाँ पर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर चेक कर लेना। और यहाँ पर फॉरेक्स मार्केट जो है वो न्यूज़ में मार्केट ज़्यादा है, तो इसलिए मैं आपको बताने का मतलब यही था कि मार्केट में एक ज़बरदस्त मूवमेंट देखने को मिलता है इन सभी न्यूज़ के टाइम में, तो यहाँ पे आप इसको ध्यान में रखिए।
होप you guys आप लोगों को हमारा ये इन्फॉर्मेशन है पसंद आया होगा, ये वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद आया वीडियो में कमेंट करें, यहाँ पे जरूर करें, और यहाँ पर सब्सक्राइब नहीं करें हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहूंगा। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।